हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आपको मैं आज अपने साथ ले चलती हूँ StatueOfUnity visit. और मैंने मैं वहाँ गई थी तो मैंने सोचा कि मैं एक वीडियो बना लेती हूँ और आपके साथ भी शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स देखिए, ये वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट स्टैचू है जो कि इसकी हाइट एक सौ बयासी मीटर है और बहुत ही अच्छा बनाया हुआ है। और ये चीन चीन के द्वारा बनाया गया है। और इस ये जो नर्मदा डैम है उसके ऊपर है और ये गुजरात में बनाया गया है। और ये अहमदाबाद से लगभग चार घंटे लगते हैं जाने में। तो फ्रेंड्स, हम वहाँ पे पहुँच गए हैं। तो देखिए, और बहुत ही अच्छा, बहुत ही ब्यूटीफुल जगह है और मतलब बहुत अच्छा लगा हमें। तो ये मैं बिल्कुल वहाँ से ही फ़ोटो लिया है मैंने। तो ये हम लोग घर से यहाँ से स्टार्ट करती हूँ मैं, घर से निकल गए हैं। ये रास्ते में मैंने थोड़ा लिया है और यहाँ से बहुत अच्छा ग्रीनरी भी थी उधर और बहुत एंजॉय किया हम लोगों ने और हमें बहुत अच्छा लगा। तो मैंने सोचा मैं आप लोग के साथ भी शेयर करती हूँ। तो इस ये बहुत सुंदर और बहुत ही अच्छी जगह पे बनाया गया है। और सरदार पट, सरदार वल्लभ भाई पटेल का स्टेचू है ये। और ये हम लोग आ गए हैं लगभग, देखिए ग्यारह किलोमीटर बचा है बस। और उसके बाद यहाँ से स्टार्ट हो जाता है, ग्यारह किलोमीटर ही रह गया है। तो देखिए, और हम इसी तरह से चलेंगे और आपको मैं बताती जाऊंगी कि अभी क्या आया है और क्या-क्या है। तो आगे भी और इसी तरह से बने रहिए आप हमारे साथ, वो देखते रहिएगा। तो यहाँ से ये स्टार्ट हो जाता है और देखिए यहाँ पे कितना अच्छा से बनाया गया है। और ये जो साइड में बस दिख रही है, ये StatueOfUnity का ही बस है। और ये बस की फैसिलिटी है, हम जहाँ पे कार पार्किंग करते हैं वहाँ से ही हमको बस में बैठ के फिर StatueOfUnity तक जाना होता है। और वहाँ के सामने से ही आप टिकट ले सकते हैं, ऑनलाइन भी बुक कर सकते हैं और जैसा आप चाहे वैसा कर सकते हैं। और वहाँ पे बहुत अच्छा है। तो देखिए, तो लगभग हम लोग पास आ गए हैं। तो देखिए कितना सुंदर है, बहुत अच्छा। वहाँ पे ये आर्टिफिशियल सब पेड़ लगाए हुए हैं, लेकिन बहुत सुंदर लग रहा था। और यहाँ पे नर्मदा डैम भी बनाया हुआ है, उसके पास उससे मतलब तीन किलोमीटर पे और ये स्टैचू बनाया गया है जो कि बहुत ही बहुत ही अच्छा है। तो अभी देखिए, ये बैक साइड से मैं ले रही हूँ, शूट कर रही हूँ। ये बैक साइड से आ, सरदार पटेल का स्टैचू दिख रहा है। और अभी लग रहा है ये कितना छोटा है, पर जब हम पास में जाते हैं तो बहुत ही बहुत, मैं तो खैर सेकंड टाइम गई थी, वो उससे पहले जब लास्ट ईयर ही स्टार्ट हुआ था, लास्ट ईयर दिसंबर में, तो मैं गई थी उस टाइम भी। अभी मेरे पापा आए थे तो फिर उनके साथ गई थी मैं, तो बहुत अच्छा लगा था मुझे। <clears throat> तो पापा आए थे तो हमने सोचा उनको भी घुमा के लाते हैं, तो हम लोग गए गए थे। तो देखिए बस अभी लग रहा है कि कितना पास है, लेकिन वो बहुत दूर है। और इधर देखिए और कितना अच्छा, इधर थोड़े से पहाड़ी जैसा एरिया भी है काफ़ी, तो ग्रीनरी भी बहुत था, पहाड़ी मतलब सब सारे यहाँ पे नेचर देखने को मिले। और इस तरह से हम लोग वहाँ पहुँचेंगे, आगे पहुँच के दिखाती हूँ मैं आप लोग को। तो अभी हम लोग एंट्री हो गई है हमारी और हम पहुंच गए हैं। अब यहाँ से हम अंदर जाएंगे और अंदर जाके फिर स्टैचू देखने के लिए ऊपर तक हम लोग जाएंगे। तो यहाँ से हम लोग जा रहे हैं और वहाँ पे ऊपर चढ़ने के लिए एक्सीलेटर भी लगा हुआ है, सीढ़ियाँ भी हैं, दोनों का यूज कर सकते हैं हम। तो बहुत ऊंचा चढ़ना पड़ता है तो ज़्यादातर एक्सीलेटर का यूज़ सब लोग करते हैं और चढ़ने उतरने दोनों के लिए लगा हुआ है। तो ये साइड का व्यू है, ये साइड का व्यू मैंने लिया हुआ है। और इधर और <clears throat> इधर देखिए, इधर इधर सीढ़ियाँ हैं, इधर से भी आप चढ़ सकते हैं और इधर से भी आप चढ़ सकते हैं, एक्सीलेटर से भी। और दोनों फैसिलिटी है, जो भी यूज करना चाहे कर सकते हैं। और यहाँ से स्टार्ट हो गया। आप देखिए मैंने कैसे लिया है, लग रहा है कितना बड़ा है। हम वहाँ खड़े होके देख रहे थे तो लग रहा था कि ऊपर ही <laughs> आ जाएगा, इतना बड़ा है। मैंने पूरा लेने की कोशिश किया है कि पूरा आपको दिखा दूँ मैं। और ये म्यूजियम है, StatueOfUnity का म्यूजियम, और इसके अंदर से लिफ्ट है जिससे लिफ्ट से अंदर ले जाते हैं, वो ऊपर तक, एकदम ऊपर तक ले जाते हैं। और यहाँ पे ये थोड़े कुछ लगे हुए हैं, फोटो लगे हुए हैं, ये अंदर का हिस्सा है, वो थोड़ा सा हमने लिया। <clears throat> तो देखिए, और पूरा मैं दिखाया, मैंने आपको कोशिश किया है दिखाने की, तो आप लोग एंजॉय कीजिए। तो हम लोग पूरा देख के आ गए हैं, अभी फूड कोर्ट में आ गए। यहाँ पे फूड कोर्ट भी की फैसिलिटी है, अगर आप वहाँ पे अपना जो भी खाना पीना कुछ भी खाना है तो खा सकते हैं आराम से। तो फ्रेंड्स, आपको ये मेरा ब्लॉग कैसा लगा? अगर आपको मेरा ये ब्लॉग अच्छा लगा है तो आप लोग ज़रूर बस कमेंट करके बताइएगा और लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स फैमिली सभी में, ताकि सभी लोग एंजॉय कर सके वीडियो। तो मिलती हूँ फिर एक नेक्स्ट ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए bye friends, bye bye, good day, take care.